सेना की स्पेशल फोर्स का जाबाज जवान जो देश की सरहदों पर रहकर करता है नागरिकों की रक्षा। फिर ऐसा क्या हुआ कि इस जवान को बेड़ियों से बांध दिया गया? क्या थी इस जवान की गलती जो दी गई ऐसी सजा? फोटो में दिखाई दे रहा ये जवान देश की सबसे अनुशासित सेना कही जाने वाली सीआरपीएफ की सबसे खतरनाक टुकड़ी Cobra Commando का हिस्सा है, जो रात दिन खतरनाक जगहों पर रहकर देश की सीमा की रक्षा करने में जुटा हुआ है। सेना का ये जवान हर रोज एक अनजान दुश्मन से अपने देश के लिए जंग लड़ता है, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि इस जवान को ही बेड़ियों में बांध दिया गया। इस Cobra Commando जवान, जिनका नाम सचिन सुनील सावंत है, उन्हें Police ने बेरहमी से पीटा। इसके बाद थाने ले जाकर घंटों जमीन पर बेड़ियों में बांध कर रखा। Police की इस कार्रवाई पर लोग तमाम तरह के सवाल उठा रहे हैं, लेकिन क्या वजह थी जो Cobra Commando के साथ Police ने ऐसा बर्ताव किया? Cobra Commando को बस इसलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि इन्होंने घर के बाहर बिना मास्क लगाए अपनी बाइक धोई थी। Police वालों ने जैसे ही ये देखा, कमांडो पर टूट पड़े और लाठियां बरसानी शुरू कर दी। Police यहीं नहीं रुकी, कमांडो को अपने साथ थाने लेकर गई और वहां घंटों तक बेड़ियों में बांधकर कमांडो को जमीन पर बैठाए रखा और पीने के लिए पानी तक नहीं दिया। ये पूरा मामला तेईस अप्रैल का है, जब अपने घर के बाहर बाइक धो रहे Cobra Commando sachin sawant को Police घर से उठाकर ले गई और दुर्व्यवहार किया, जबकि Police जानती थी कि सचिन एक कमांडो है और छुट्टियों में घर आए हुए हैं। Police की इस कार्रवाई को लोग बदले की भावना बता रहे हैं। Police ने इतनी सी बात पर सचिन को हथकड़ियां पहनाई, जो कि गैर कानूनी है। मामला कर्नाटक का है, जिसके बाद जनता में आक्रोश है कि Police एक Cobra Commando के साथ ऐसा बर्ताव कैसे कर सकती है। सीआरपीएफ के आला अधिकारियों की दखलंदाजी के बाद इस मामले की जांच की जा रही है। कर्नाटक के गृह मंत्री ने इस पूरे मामले की जांच करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। Lockdown के इस दौर में Police के कई वीडियो लगातार सामने आ रहे हैं, जिसमें Police का एक अलग ही चेहरा नजर आ रहा है। कहीं Police Lockdown का उल्लंघन करने वालों से ठुमके लगवा रही है, तो कहीं बेरहमी से उनके साथ मारपीट कर रही है। हाल ही में सामने आए Cobra Commando के इस वीडियो के बाद Police महकमे की कार्यप्रणाली पर एक और प्रश्न चिन्ह लग गया है। Lockdown का नियम तोड़ने वालों के खिलाफ कई तरह की कार्रवाई की जा सकती है, चालान काटा जा सकता है और पहले पहल तो समझाइश देकर छोड़ दिया जाता है। लेकिन इसी बीच एक Cobra Commando के साथ Police का ये बर्बरतापूर्वक व्यवहार समझ से परे है। रात दिन देश की सीमाओं पर जंगलों में अनजाने खतरों से लड़कर देश की रक्षा करने वाले कमांडो के साथ ऐसा व्यवहार किसे शोभा देता है? मामले की जांच की जा रही है और दोषी पाए जाने वाले पुलिसकर्मियों पर उचित कार्रवाई करने की बात भी कही जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.